नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel expert study point में। तो आज हम आपके लिए Biology के महत्वपूर्ण 20 प्रश्न लेके आए हैं, जो कि NTPC group D के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। ये जो हम प्रीवियस ईयर से उठाए हैं। उम्मीद करते हैं कि वीडियो अच्छा ही लगेगा। तो चलिए समय को बिना व्यर्थ किए हुए आज का ये जो टॉपिक है Biology का, वो स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न जो आपके मोबाइल स्क्रीन पे आ चुका होगा, तो पहला प्रश्न, सिफिलिस रोग किससे होता है, जिसके लिए चार ऑप्शन दिए गए। ऑप्शन नंबर ए जीवाणु, ऑप्शन नंबर बी विषाणु, ऑप्शन नंबर सी कवक, ऑप्शन नंबर डी कृमि। तो जी हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जीवाणु। जीवाणु के कारण ही सिफिलिस नामक रोग होता है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न संख्या दो, मानव में प्लाज्मोडियम का संक्रामक उत्पन्न करता है। मानव में प्लाज्मोडियम का संक्रामक उत्पन्न करता है, जिसके लिए चार ऑप्शन दिए गए। Option number A influenza, option number B tetanus, option number C malaria, option number D typhoid. तो जी हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मलेरिया। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न संख्या तीन, मायोपिया से क्या तात्पर्य है? मायोपिया से क्या तात्पर्य है, जिसके लिए चार ऑप्शन दिए गए। ऑप्शन नंबर ए दूरदृष्टि दोष, ऑप्शन नंबर बी निकट दृष्टि दोष, ऑप्शन नंबर सी रतौंधी, ऑप्शन नंबर डी वर्धानता। तो जी हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी निकट दृष्टि दोष। निकट दृष्टि दोष का संबंध मायोपिया से है, और जबकि दूरदृष्टि दोष का हाइपोमायोपिया से है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न संख्या चार, निम्नलिखित में से किस रोग का संबंध गंभीर रूप से सोच एवं याददाश्त खोने से होता है, जिसके लिए चार ऑप्शन दिए गए। ऑप्शन नंबर ए वृक्कपात, option number B Alzheimer, option number C SARS, option number D अड़कता। तो जी हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अल्जाइमर। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न संख्या पाँच, निम्नलिखित में से किसकी कमी से दांत की बीमारी होती है? निम्नलिखित में से किसकी कमी के कारण से दांत में बीमारी होती है, जिसके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर ए जस्ता, option number B manganese, option number C calcium, option number D fluorine. तो जी हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा option number D fluorine. Fluorine के कमी के कारण ही दांत में बीमारी उत्पन्न हो जाती है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न संख्या छः, कौन सा रोग ठीक नहीं किया जा सकता? कौन सा रोग निम्नलिखित में से ठीक नहीं किया जा जा सकता, जिसके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर ए निकट दृष्टि दोष, ऑप्शन नंबर बी दूरदृष्टि दोष, ऑप्शन नंबर सी ज़रा दृष्टि दोष, ऑप्शन नंबर डी वर्धानता, जिसको इंग्लिश में कलर ब्लाइंडनेस कहते हैं। तो जी हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वर्धानता, यानी कलर ब्लाइंड को ठीक नहीं किया जा सके। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न संख्या सात, विडाल टेस्ट का उपयोग किस संभावना की जांच के लिए किया जाता है? विडाल टेस्ट का प्रयोग किस संभावना की जांच के लिए किया जा सकता है, जिसके लिए चार ऑप्शन दिए गए। Option number A malaria, option number B हैजा, ऑप्शन नंबर सी पीत ज्वार, ऑप्शन नंबर डी टाइफाइड। तो जी हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा option number D typhoid. Typhoid की संभावना, टाइफाइड की जांच के लिए विडाल टेस्ट का प्रयोग किया जाता है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न संख्या आठ, प्लाज्मोडियम जर्म्स किसकी उत्पत्ति करता है? प्लाज्मोडियम जर्म्स किसकी उत्पत्ति करता है, जिसके लिए चार ऑप्शन दिए गए। Option number A typhoid, option number B malaria, option number C polio, option number D हैजा। तो जी हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मलेरिया। जब भी प्लाज्मोडियम आता है तो अधिकतर आंसर जो आपका मलेरिया से ही आता है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, जो कि आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। प्रश्न संख्या नौ, निम्नलिखित में से कौन पोलियो का कारण है? निम्नलिखित में से कौन पोलियो का कारण है? यानी पोलियो जो रोग होता है निम्नलिखित में से किसके कारण होता है, जिसके लिए चार ऑप्शन दिए गए। ऑप्शन नंबर ए जीवाणु, ऑप्शन नंबर बी विषाणु, ऑप्शन नंबर सी कृमि, ऑप्शन नंबर डी कवक। तो जी हाँ, पोलियो जो रोग होता है विषाणु के कारण होने वाला एक रोग है। अगले प्रश्न की ओर चलेंगे तो प्रश्न संख्या दस, पेचिश रोग के लिए उत्तरदायी प्रोटोजोआ कौन है? पेचिश रोग के लिए जो हो यानी जो कौन सा उत्तरदायी है, जिसके लिए चार ऑप्शन दिए गए। Option number A Trypanosoma, option number B amoeba, option number C Entamoeba, option number D phagotrophic. तो जी हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एंट अमीबा। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं फिर से। प्रश्न संख्या ग्यारह, मलेरिया रोग किससे प्रभावित करता है? मलेरिया जो रोग होता है जिसके कारण हमारे शरीर में जो इफेक्ट पड़ता है तो किस अंग को प्रभावित करता है, जिसके लिए चार ऑप्शन दिए गए। ऑप्शन नंबर ए वृक्क को, ऑप्शन नंबर बी फेफड़ों को, ऑप्शन नंबर सी हृदय को, ऑप्शन नंबर डी प्लीहा को। तो जी हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी प्लीहा। प्लीहा को ही तिल्ली भी कहते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न संख्या बारह, निम्नलिखित में से किसकी कमी से व्यक्तियों में घेंघा नामक रोग हो जाता है? किसकी कमी से मनुष्यों में घेंघा नामक रोग हो जाता है? इसके लिए चार ऑप्शन दिए गए। ऑप्शन नंबर ए वसा, option number B vitamin, option number C iodine, option number D protein. तो जी हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा आयोडीन। आयोडीन की कमी के कारण ही मनुष्यों में घेंघा नामक रोग उत्पन्न हो जाता है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न संख्या तेरह, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? मनुष्य का जो जीवन काल होता है उसमें जो कितने दांत है जो दो बार उत्पन्न होते हैं, जिसके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर ए चौदह, ऑप्शन नंबर बी सोलह, ऑप्शन नंबर सी बीस, ऑप्शन नंबर डी चौबीस। तो जी हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बीस। बीस मनुष्य के जीवन काल में बीस ऐसे दांत होते हैं जो दो बार उत्पन्न होते हैं। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न संख्या चौदह, शरीर की सबसे प्रबल अस्थि कौन सा है? जिसके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, यानी प्रबल मतलब सबसे मजबूत हड्डी कौन सा है शरीर का, जिसके चार ऑप्शन दिए गए। ऑप्शन नंबर ए भुजा की, ऑप्शन नंबर बी जबड़े की, ऑप्शन नंबर सी फीमर की, ऑप्शन नंबर डी स्टेपिज की। तो जी हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जबड़े की। जबड़े की हड्डी जो होती है सबसे प्रबल होती है शरीर में। तो अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जब भी हम नया वीडियो डालूँ तो आप तक पहुंच पाए। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न संख्या पंद्रह, मुख में स्टार्च और शर्करा का पाचन किसके द्वारा होता है? मुख में स्टार्च और शर्करा का पाचन किसके कारण होता है? जिसके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। Option number A pepsin, option number B lipase, option number C amylase, option number D ptyalin. तो जी हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा option number D ptyalin. Ptyalin जो है स्टार्च और शर्करा का पाचन करता है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न संख्या सोलह, शरीर का विशालतम धमनी कौन सी है? जी हाँ, शरीर की विशालतम धमनी कौन सी है, जिसके लिए चार ऑप्शन दिए गए। Option number A vena cava, option number B aorta, option number C केशिका, ऑप्शन नंबर डी निलय। तो जी हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एरोटा। अगले प्रश्न की ओर चलेंगे जो कि प्रश्न संख्या सत्रह होंगे। मनुष्य के शरीर की पाचन नली लगभग कितने फीट लंबी होती है? मनुष्य के शरीर के जो पाचन नली होती है जो कितने फीट के होते हैं, जिसके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर ए अठारह, ऑप्शन नंबर बी बीस, ऑप्शन नंबर सी बत्तीस, ऑप्शन नंबर डी बारह। तो जी हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बत्तीस। मनुष्य के शरीर का जो पाचन नली होता है लगभग बत्तीस फीट लंबी होती है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न संख्या बीस, नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या कितनी होती है, जिसके लिए चार ऑप्शन दिए गए। ऑप्शन नंबर ए दो सौ छः, ऑप्शन नंबर बी तीन सौ, ऑप्शन नंबर सी दो सौ, ऑप्शन नंबर डी तीन सौ छः। तो जी हाँ, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तीन सौ। नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या तीन सौ होता है, जबकि वयस्क मनुष्य को पूछेगा तो दो सौ छः हड्डियाँ होते हैं। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न संख्या उन्नीस, जार्विक सेवन क्या है? जार्विक सेवन क्या है, जिसके लिए चार ऑप्शन दिए गए। ऑप्शन नंबर ए कृत्रिम आंत, ऑप्शन नंबर बी कृत्रिम किडनी, ऑप्शन नंबर सी कृत्रिम हृदय, ऑप्शन नंबर डी कृत्रिम नेत्र। तो जी हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कृत्रिम हृदय। जार्विक सेवन जो एक कृत्रिम हृदय है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं जो कि लास्ट प्रश्न है। मनुष्य का रुधिर यानी ब्लड का पीएच मान कितना होता है? मनुष्य का रुधिर यानी ब्लड का पीएच मान कितना होता है, जिसके लिए चार ऑप्शन दिए गए। ऑप्शन नंबर ए छः दशमलव चार, ऑप्शन नंबर बी छः, ऑप्शन नंबर सी सात दशमलव चार, ऑप्शन नंबर डी दो, दो दशमलव चार। तो जी हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मानव रुधिर ब्लड का पीएच मान सात दशमलव चार होता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए, चारों के बारे में बताते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो छः दशमलव चार है वो आपका दूध का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी जो है आपको मूत्र का हो जाएगा, और ऑप्शन नंबर डी जो है जो ये आपका सिरका का होता है। तो तो चलिए एक बार और करते हैं। यहाँ पे छः दशमलव चार हो गया आपका दूध का हो गया, और छः जो हो गया आपका मूत्र का हो गया, और सेवन पॉइंट फोर जो हो गया आपका ब्लड का हो गया, और टू पॉइंट फोर जो हो गया आपका सिरका का हो गया। तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, आपको इसी तरह का वीडियो मिलता रहेगा। और कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर दीजिएगा कि कैसा वीडियो लगा। धन्यवाद।